जन समस्याओं को लेकर समाजवादी पार्टी के नेता एक बड़ा आंदोलन करने जा रहे हैं। क्या उस आंदोलन की प्रमुख मांगे हैं, क्या क्या उस आंदोलन में रहेगा, इसी को लेकर इन तमाम नेताओं से बातचीत करूंगा। पूरी रणनीति इन लोगों ने बना ली है, गांव-गांव जा रहे हैं, गली-गली जा रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं और एक बड़ा जन आंदोलन मेरठ में होने जा रहा है। इसी पर हम बात कर लेते हैं। जिला पंचायत सदस्य हैं सम्राट मलिक हैं। सम्राट, क्या एक बड़ा आंदोलन होने जा रहा है? हर तरफ चर्चा चल रही है। आज आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बुलाई थी।
आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने का यही मकसद था कि हम प्रेस के सभी साथियों को ये बता देना चाहते हैं, हम लोग लगातार पत्र के माध्यम से, जिला पंचायत बोर्ड की बैठक के माध्यम से, ज्ञापन के माध्यम से, छोटे-छोटे आंदोलन करने के माध्यम से सरकार को चेता रहे हैं, अधिकारियों को चेता रहे हैं कि आप जो छोटी-छोटी समस्याएं हैं, जो जनता की समस्याएं हैं, उन्हें प्रमुखता से लीजिए, लेकिन पूरा प्रशासन और सरकार सोई पड़ी है। अभी हम लोग पिछले दिन सीएमओ के यहाँ धरना दे रखा था हम लोगों ने, उसमें सीएमओ ने थोड़ी चीज़ें तो नींद से जागे हैं, कुछ चीज़ें उन्होंने करी हैं। जैसे मेरा एक प्रमुख मुद्दा हम सब लोगों का पहले से रहा है कि कैंसर फैक्ट्रियों के गंदा पानी जो फैक्ट्री नीचे ज़मीन में उतार रही है, उसकी वजह से आसपास के गांवों में फैल रहा है। अभी उन्होंने ब्लॉक स्तर और जिले स्तर पर टीम गठित कर दी है। उस टीम का जो वो टीम बताएगी उस पर फिर हम लोग आगे उनसे बातचीत करेंगे। उसके साथ साथ हम लोगों ने प्राइवेट अस्पतालों में जो लूट हो रही है उनके बारे में भी उन्हें बताया था। उसको हमारे ज्ञापन को वो गंभीरता से लेते हुए उन्होंने कई प्राइवेट हॉस्पिटलों पे छापा मारा और छापा मार के ये सिद्ध हो गया जो हम लोग आरोप लगा रहे थे वो आरोप वास्तव में ठीक थे, तो उन्होंने उन चार अस्पतालों को बंद कर दिया, सील लगा दी है। उसके साथ साथ हम लोग आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हम आज और कल में डेट डिसाइड कर देंगे। हम अपनी दिनांक पे जो हम डेट देंगे उस पे कलेक्ट्रेट को भरने का काम करेंगे। उसमें हमारे मुख्य मुद्दे स्वास्थ्य, स्वास्थ्य में डेंगू जो आप लगातार गाँवों में फैल रहा है वो, उसके साथ साथ शिक्षा, शिक्षा में भी जो प्राइवेट स्कूलों में लगातार आप देखोगे एनसीईआरटी की बुक लगनी चाहिए, लेकिन प्राइवेट स्कूल वाले बच्चों के पेरेंट्स पे दबाव बनाते हैं कि तो एक तो बुक, बुक किताबें स्कूल से लो, जो एनसीईआरटी किताब पचास रुपए की मिल सकती है वो किताब दूसरे प्रकाशन की मोटा कमीशन उनसे लेते हैं, वो वो किताब 600, 700, 800, 900 रुपए की लेनी पड़ रही है पेरेंट्स को। कहाँ से कैसे पढ़ेगा गरीब का बच्चा? गरीब अगर कोई व्यक्ति है जिसकी मासिक आय गरीब, जो मासिक गरीबी रेखा से नीचे रह रहा है, उसका बच्चा कैसे पढ़ेगा? इस देश में शिक्षा और स्वास्थ्य सबके लिए समान होना चाहिए था, लेकिन इस पे हम लोग आंदोलनरत हैं। इसमें कई हमारे मुख्य मुद्दे ये भी हैं, नगर निगम भी है, बिजली भी है, आवारा पशु भी है। इन सारी समस्याओं को लेकर हम लोग अभी दिनांक आपको बता देंगे, आज बता देंगे या कल बता देंगे। और प्रशासन को भी हमने चेतावनी लेटर भेज रहे हैं, या तो उससे पहले उन चीज़ों का समाधान कर दो, अगर नहीं होगा तो अपनी दिनांक पे हम लोग हजारों की संख्या में कलेक्ट्रेट भरेंगे और हमें चाहे जेल से ले सड़क से लेकर जेल और जेल से लेकर सड़क पर कुछ भी करना पड़ेगा, हम लोग पीछे नहीं हटेंगे। हम समाजवादी पार्टी के लोग हैं, हम जनता की लड़ाई अंतिम सांस तक लड़ेंगे और जनता को जैसे राहत मिल सकती है उसी रास्ते पे चलेंगे।
उसी रास्ते पे क्या बात है, इतने तल्ख तेवर नजर आ रहे हैं, कह रहे हैं कि जेल जाना पड़ा तो जेल जाने के लिए भी तैयार हैं।
देखिए, मैंने आप ही के चैनल पे कल देखा है मेरठ में एक राज्य मंत्री के घर के सामने एक आवारा पशु ने एक बुजुर्ग पिचासी साल के जो मॉर्निंग वॉक पे घूमने के लिए निकले थे, उन्हें उठा के मार दिया है। वो कोमा में है अभी। एक आवारा पशु की समस्या है, स्वास्थ्य की समस्या है, शिक्षा की समस्या है, आपका नगर निगम की समस्या है, बिजली की समस्या है, गंदगी की समस्या है मेरठ में। इन सब समस्याओं को लेकर के लोग जाते हैं सरकार के लोगों के पास, और सरकार के लोगों के यहाँ जब उन्हें कोई आश्वासन, कोई उनको राहत नहीं मिलती, अधिकारियों के पास जाते हैं वहाँ नहीं मिलती, तो वो लोग आते हैं समाजवादी पार्टी के नेताओं के पास, लोगों के पास, कार्यकर्ताओं के पास, और हम उन लोगों की आवाज़ को उठाने का काम करते हैं लगातार। तो हमने जब इस चीज़ को देखा, पूरे प्रदेश में समस्याएं हैं, हमारे मेरठ में इतनी ज़्यादा समस्याएं हैं, तो हमने सब लोगों ने प्लान किया कि हमें अधिकारियों से मिलना चाहिए। जब हमें वहाँ भी कुछ हासिल नहीं हुआ तो अब हम एक आंदोलन करने जा रहे हैं। एक बड़ा धरना, बड़ा प्रदर्शन, बड़ा आंदोलन होगा। गांव से लेके शहर तक के लोग उसमें होंगे और अपनी जो भी ये समस्याएं हैं इनको हम समाधान कराने के लिए प्रशासन पर दबाव बनाएंगे। आर पार की ये लड़ाई होगी, जेल से लेके सड़क तक, सड़क से लेके जेल तक, जो भी हमें करना पड़ा वो हम करेंगे।
देखिए, कह रहे हैं कि जो भी करना पड़ा करेंगे। बड़े गुस्से में आप सब लोग तो।
आप देखिए, जब से 2014 के बाद BJP सरकार बनी है, चाहे शिक्षा का मुद्दा हो, चाहे स्वास्थ्य हो, किसी भी मुद्दे को अगर हम देखें तो इनका सिवाय झूठ बोलने के लिए धरातल पर कुछ नहीं है। सिस्टम को दीमक लग गई है, इस सिस्टम को उखाड़ने का काम करेंगे हम लोग। चाहे कितना ही बड़ा आंदोलन हमें करना पड़े, भूख हड़ताल करनी पड़े, हम वो भी करेंगे, लेकिन जन समस्या के लिए हम आंदोलन करेंगे, चाहे जेल जाना पड़े। हम काफ़ी समय से लड़ाई लड़ रहे हैं कि अभी सीएमओ साहब से भी मिले हैं, प्रदूषण विभाग से हमने कहा, लेकिन कोई भी जागने के लिए तैयार नहीं है, सब अपना मस्त है। क्योंकि जब सरकार ही ऐसी है, अभी बात करते हैं उसकी कि कानून व्यवस्था की, कहाँ है कानून व्यवस्था? रोज डकैती, अपहरण, रेप जैसी घटनाएं घट रही है यहाँ पे, सब झूठ है।
हाँ सर, क्या कर रहे हैं? देख रहा हूँ कि तमाम लोग कह रहे हैं कि इस बार तो आंदोलन आर पार का होगा, जन समस्याओं को लेकर पूरी तैयारी कर ली है।
पूरी तैयारी कर ली है और जन समस्याओं के लिए हम अंतिम श्वास तक लड़ेंगे और पूरा आंदोलन एक मुख्य रूप में आप देखना पूरे कलेक्ट्रेट को भर देंगे। ना तो प्रदूषण बोर्ड कोई सूद ले रहा है, आप बागपत रोड पे चले जाइए पांचली के पास, आप सुबह आठ बजे बोल आप सांस लेने की स्थिति में नहीं है। रोड पे ट्रैफिक इतना बुरा है, पूरे ट्रक ही ट्रक खड़े हैं। नीचे बोरवेल खोल के उन फैक्ट्री वालों ने, पेपर मिल वालों ने पा, पूरा पानी दूषित कर दिया है। कैंसर और टीबी जैसी बीमारी मेरे गांव में खुद हो रही हैं, जो शहर से लगा हुआ गांव है। प्रदूषण बोर्ड केवल खाना पूर्ति करता है, पैसे बांध रखे हैं सब फैक्ट्री वालों से। इतना भ्रष्ट विभाग है, ना कभी कहीं छापा मारने जाता है, नहीं कहीं चेकिंग करता है, पैसे ले लेता है और चुप बैठ जाता है।
चुप बैठ जाता। क्या आप लोग और क्या करने जा रहे हैं?
हाँ, हमारे जैसे पूर्व में साथियों ने बताया कि एक बहुत बड़ी समस्या है, जिस तरीके से कि कॉलेज स्कूल ठगी करते हैं, अनाप शनाप नाम पर करोड़ों रुपए कमा लेते हैं, उसी तरीके से हम आगे की स्थिति देखें, स्कूल से छात्र छात्राओं को लाने ले जाने में वैनों की एनओसी नहीं है और वैन इतनी खस्ता है, उनकी हालत इतनी खस्ता है, उसके ऊपर हम लोगों के जन आंदोलन करने वाले हैं। उसके लिए हम डेट बता देंगे, हमारे साथियों ने बताया।
बड़ा होगा आंदोलन?
आंदोलन बहुत बड़ा होगा। दरअसल समाजवादी पार्टी एक आंदोलन है और समाजवादी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता, एक एक आंदोलन, एक एक क्रांति है। अभी हाल ही में इनका, इस सरकार का, मौजूदा सरकार जो चल रही है, देश और प्रदेश की सरकार जो चल रही है, नीचे से लेके ऊपर तक पूरा तंत्र भ्रष्टाचार में लिप्त है, पूरा तंत्र भ्रष्टाचार में लिप्त है। और खासकर दलितों पर और मुस्लिमों पर जहाँ भी दिखाई देते हैं, इनका इनका रोजगार बंद कर दो, इनके कारोबार बंद कर दो, इनके बच्चे भूखे मरने चाहिए। अभी हाल ही में शोभापुर गांव है, शोभापुर गांव में चर्म उद्योग का छोटा सा काम था, अपने हाथों से लोग करते थे और 200 साल पुराना कार, कारोबार था वो। वो इस सरकार ने, प्रदूषण विभाग ने उल्टे सीधे उन पर वो लगाकर, आरोप लगाकर उस काम को बंद कराने का काम किया।
ऐसी तमाम चीजें उठाएंगे,
बिल्कुल उठाएंगे, क्योंकि ये मुद्दा उनकी रोजी रोटी से है, उनके बच्चों की रोजी रोटी से जुड़ा हुआ है और बिल्कुल बंद करा दिया गया है। और ढाई ढाई लाख की उनके नाम रिकवरी, और जो जो बेचारे गरीब आदमी एक लेबर तबके गए हैं, उन उनके नाम भी ढाई ढाई लाख की रिकवरी, अमीर लोग चक्कर काट रहे हैं।
ठीक है,
ये मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा होगा। और जो लोग इतने बड़े बड़ी फैक्ट्रियाँ चला रहे हैं, पेपर मिल चला रहे हैं, शुगर मिल चला रहे हैं,
तमाम चीजें रहेंगी आप लोगों के साथ में,
बिल्कुल रहेंगी। और आंदोलन एक बड़ा आंदोलन होगा और समाजवादी पार्टी एक आंदोलन है, एक क्रांति है। समाजवादी पार्टी का एक कार्यकर्ता, एक आंदोलन, एक क्रांति है।
एक क्रांति। तो देखिए किस तरीके से समाजवादी पार्टी के नेता हैं, बेहद गुस्से में हैं और सीधा कह रहे हैं कि सड़क से जेल तक भी जो पूरा आंदोलन है वो चलाने के लिए तैयार हैं। जो जन समस्याएं हैं, चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल की बात हो, चाहे प्राइवेट स्कूल की बात हो या और अन्य जन समस्याओं की बात हो, सीधा कह रहे हैं कि इस बार लड़ाई आर पार की होगी।
ABP GANGA, खबर आपकी, जुबान आपकी।